गुड इवनिंग दोस्तों, मैं राकेश सर आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। अभी का stet का लेटेस्ट breaking news ये आ रहा है कि जितने भी stet पास अभ्यर्थी जो but not in merit list थे, वो आज वो लोग आज 29 जून को महा आंदोलन कर रहे थे। मैंने एक वीडियो भी बनाया था महा आंदोलन के लिए, जिसमें कई सारे बच्चों ने कमेंट करके ये भी कहा था कि मैं आऊँगा सर, मैं पटना आऊँगा। धन्यवाद आप लोगों का जो कई बच्चे, कई अभ्यर्थी आज पटना आए, काफ़ी भीड़ था। अपना शांतिपूर्ण हम लोग क्या कहते हैं मांग रख रहे थे। कोई एक तो कोई विभाग सुनने को तैयार नहीं था, कोई सुन नहीं रहा था। लेकिन अभी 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 कह लीजिए कि अभी stet अभ्यर्थियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया है। और ये news कई मीडिया पर भी चल रहा है कि stet अभ्यर्थियों पर पुलिस वालों ने किया है लाठीचार्ज। अच्छा ये बताइए, क्या हम लोग बाहरी आदमी हैं? ऐसा तो नहीं है कि हम लोग बाहरी आदमी हैं या हम लोग जो है उग्रता प्रोटेस्ट कर रहे थे। हम लोग जो है शांतिपूर्वक अपनी मांग शिक्षा विभाग, शिक्षा मंत्री और बीएसईबी से मांग कर रहे थे कि भाई जो आपने 12, जैसा कि आप जानते हैं कि 12 मार्च को जब रिजल्ट आया था तो खुद शिक्षा मंत्री और जो सचिव सर संजय सर हैं मिलकर के सम्मिलित बयान दिया था कि जितने अभ्यर्थी पास हैं सबकी नौकरी पक्की है। तो आज ऐसी नौबत क्यों आ गई? क्यों आप आज अपनी अपनी बातों से पलट रहे हैं कि आपको मतलब कि सातवें चरण की वैकेंसीज में आपको मौका दिया जाएगा? भाई हमको मौका नहीं चाहिए, हमें नियोजन नहीं चाहिए, हमें नियुक्ति चाहिए, इसी की मांग कर रहे हैं हम लोग। तो और कोई गलत मांग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपने जो भी अभी वैकेंसीज थी उसको खाली क्यों रखा? क्यों नहीं सारे बच्चे का रिजल्ट दिया? क्यों सीटें खाली रह गई आपकी? क्या आप सेकेंड merit list जब stet अभ्यर्थी लोग इतना परेशान हो जाएंगे, जब आपके लाठीचार्ज आपके आपने कुछ कुछ समय पहले उनको थाने में बंद कर दिया था, क्या जब इतनी प्रताड़ित हो जाएंगे तब जा कर के आप सेकेंड merit list निकालेंगे और तब जा कर के आप कहेंगे कि क्या कहते हैं कि आप लोगों की नियुक्ति होगी? अभी तक जब तक अभी जितने भी युवा शांत हैं, अगर वो शांत हैं तो कुछ तो बात होगी, कुछ तो आप आपकी बात आप आपकी बात सुन रहे होंगे वो लोग। तो इसीलिए शिक्षा विभाग, शिक्षा मंत्री और जो सचिव सर हैं संजय सर, उनसे हमारा नम्र निवेदन है कि इनकी मांगें पूरी कर लीजिए। और stet अभ्यर्थी जितने भी अभ्यर्थी आप लोग देख रहे हो, आप लोग जो हमारे साथीगण हैं, उन लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि जो पटना में प्रोटेस्ट हो रहा है, कृपया इस प्रोटेस्ट में सब लोग बढ़ चढ़ के भाग लीजिए।
आप अगर ये सोच लें कि मैं अगर प्रोटेस्ट में नहीं गया तो प्रोटेस्ट नहीं होगा, भाई एक एक आदमी से ही जा कर के भीड़ बनती है। अगर आप ये बात सोचेंगे तो आज आप खुद देख लीजिए कि आप देखे होंगे न्यूज़ चैनल पे भी आप लोग अब तक देख लिए होंगे कि किस तरह से महिला अभ्यर्थी भी बढ़ चढ़ के भाग ले रही हैं, हिस्सा ले रही है। आपके भविष्य की लड़ाई है, हमारे भविष्य की लड़ाई है और ये तभी हो सकता है जब हम लोग मिल कर के एक साथ आकर के शिक्षा विभाग या कह लीजिए कि शिक्षा विभाग बीएसईबी के विरुद्ध अगर जब तक हम लोग नहीं आएंगे तब तक, या जब तक महा आंदोलन नहीं करेंगे, इससे और बड़ा आंदोलन नहीं करेंगे, तब तक जा कर के कोई आप लोगों की सुनने वाली नहीं है, कोई हमारी नहीं सुनने वाली है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।